गोंदिया में अभी एनडीए की कोचिंग दिनांक 29 मई 2022 को एफ वन डिफेंस एकेडमी की ओर से दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों को डिफेंस के क्षेत्र में संधि और करियर मार्गदर्शन सेमिनार का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में प्रमुख मार्गदर्शक मेजर राजेश ठाकरे ने उपस्थित होकर इन्होंने दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए डिफेंस में एनडीए के माध्यम से कितनी अपॉर्चुनिटी है और किस किस माध्यम से वे भारतीय सेना ज्वाइन कर सकते हैं, साथ ही किस परीक्षा के माध्यम से वह भारतीय सेना में अफसर और जवान बन सकते हैं, इसकी सविस्तार जानकारी बताई। साथ ही अब सेना में लड़कियां भी अफसर बन सकती है और बारहवीं के बाद लड़का और लड़की दोनों अपना करियर डिफेंस में इंजीनियरिंग डॉक्टर के माध्यम से कैसे बना सकते हैं, इनका उन्होंने संगणक प्रत्यक्षीकरण के माध्यम से सभी विद्यार्थियों को समझाया। साथ ही डिफेंस में लाइफ कैसी होती है यह भी सविस्तार उन्होंने बताया और सभी बच्चों की मन में उठे प्रश्न और शंका का समाधान किया। इसी तरह प्रमुख मार्गदर्शक के रूप में माननीय गजेंद्र बघेले सर उपस्थित थे। इन्होंने दसवीं और बारहवीं के बाद जेई व नीट को छोड़कर अन्य सेक्टर जैसे कि डिफेंस में कौन-कौन सी जगह और किस माध्यम से जा सकते हैं यह बताया। इस कार्यक्रम में डिफेंस एकेडमी संचालक माननीय अरुण कवड़े सर के द्वारा भारतीय सेना में जाने वाले विद्यार्थियों के लिए संधि और हमारे एकेडमी में हम किस तरह एक 16 और 18 साल के बच्चों को भारतीय सेना के लिए प्रेरित कर उनका हौसला बढ़ाया। गोंदिया से BCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।